नमस्कार। यह कल्पना हमारे परम मित्र श्री याज्ञवल्क्य चतुर्वेदी जी की है। शीर्षक है, कुछ पन्ने कोरे रह गए। लिखते हैं, किताबें खोली थी हमने कुछ कुछ पन्ने पढ़े भी, फिर दूसरी किताब खोल लिए और पुराने खुले रह गए। कभी सोचा है उस किताब पे क्या गुजरती होगी? वो इस आस में बैठा होगा कि कब आप उसे खत्म करेंगे। बुरा है यह कहकर बंद तो करेंगे। खोला इसलिए कि अच्छी लगी, बंद नहीं किया कि अभी भी अच्छी लगती है। जवाब आया कि साहब बंद कैसे कर सकते हैं, ये तो जीवन का सार है। अजी फिर पढ़ते रहिए, पुस्तक को भी साथ की जरूरत होती है। कलम उठाया था बहुत कुछ लिखने के लिए, इतनी शिद्दत से इतनी मोटी कॉपी भी खरीदी, लिखा था कुछ दिन उस पे, फिर कुछ सामान नहीं मिला लिखने को, कुछ पन्ने कोरे रह गए। उन पन्नों का क्या कसूर, वो तो आज भी मचलती हैं आपके कलम के स्पर्श को। रो उठती है उसकी रूह जब देखती है आपके कलम को इतना उदास। कल याद करेंगे आप उस किताब को और उन कोरे पन्नों को। किस उम्मीद से खोला था आपने उन्हें अपनी बाहों से। विश्वास करें मेरा, जवाब मांगेंगे वो आपसे कब्रगाह तक। पढ़ लो, लिख डालो कि कोई कसक न रहे किसी किताब को। और हाँ, लिखना तो कुछ अच्छा ही, क्योंकि इंसान बनाया है तुम्हें द्वारिकाधीश ने। कागजों पे गोबर तो गधे भी किया करते हैं, पन्ने सुनहरे हो ना हो, भले ही लकड़ी का कलम हो या गुलमोहर की dawaat हो, पर लिखो ऐसा कि बस मज़ा ही आ जाए। धन्यवाद।